लोग सबस्चुनाओं के नतीजे आने के बाद कॉंग्रेस पार्टी भले ही 44 से 52 पर पहुँच गई हो महीर राहूल गांदी के नितब पर भी सवाल खड़े होने लगे हैं इसी बीच कॉंग्रेस की किरकिरी भी हो रही है आपको बता दें के 2014 में 44 सीट और 52 सीट मिलने के बाद कॉंग्रेस नितब पर सवाल उठने लगे हैं मशूर इत्यासकार और बीते 5 सालों में कैई बार मुदी सरकार पर सवाल उठाने वाले रामचंद्र गुआने अब राहूल गांदी के नितब पर सवाल खड़े कर दिया है रामचंद्र गुआने का वहरानी की बात है अभी तक राहूल ने स्टीफा नहीं दिया अभी तक राहूल गांदी ने कॉंग्रेस अध्यक्ष के पस्ते सिफा नहीं दिया, उनकी पार्टी ने चुनाओं में काफी बुरा पर्दशन किया, वे अपनी खुद की सीठी आ चुके